हेलो स्टूडेंट, जो जो छात्र Jawahar Navodaya Vidyalaya 2023 की तैयारी करना चाहते हैं वह छात्र इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप सबके लिए Jawahar Navodaya Vidyalaya 2023 का एक paper लेकर आए हैं। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपको 50 नंबर आपका फिक्स हो जाएगा। ठीक है, जो जो छात्र इस वीडियो को अगर पूरा देख लेते हैं उनका 50 नंबर आराम से फिक्स हो जाएगा। तो आप सब वीडियो में अंत तक बने रहिए और जो जो छात्र इस चैनल पर नए आए हों वह इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि उनकी तैयारी और भी अच्छी हो सके। आज से आपका paper अब 27 दिन ही बचा है, तो आप सब जो है कि अच्छे से तैयारी कीजिए और डेली वीडियो आप देखते रहिए मेरे, एक भी वीडियो को आप छोड़े ना, इसलिए आप सब्सक्राइब कर लें और तैयारी और भी अच्छी कर सकें। तो छात्रों, ये पहला खंड है, इसके पहले निर्देशों को पढ़ेंगे, फिर इसके प्रश्नों को हम सोल्व करेंगे। निर्देश प्रश्न 1 से 4 तक, प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर एक समस्या आकृति तथा दाईं ओर चार उत्तर आकृति आकृतियां ए, बी, सी तथा डी दी गई है। उस उत्तर आकृति को चुनिए जो समस्या आकृति के बिल्कुल सदृश हो तथा सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो ये आपकी समस्या आकृति हो गई और ये आपके उत्तर आकृतियां हो गई। ठीक है, तो मतलब इसके जैसी आकृति आपको इन चारों में से ढूंढना है। ठीक है, तो प्रश्न नंबर 1 का जो सही होगा वह ए होगा, क्योंकि जैसी आकृति ये है वैसी ही आकृति ये भी है। प्रश्न नंबर दूसरा, इसको देखिए, इसके जैसी आकृति कौन सी है, तो इसके जैसी आकृति जो है वह हमारी सी है। ठीक है, दूसरे का सी सही होगा। चलिए तीसरे की तरफ चलते हैं। तो ऐसी आकृति अब किसमें है, तो ऐसी आकृति देखिए तीसरे का डी वाला है। ठीक है, और प्रश्न नंबर हम 4 की बात करें तो चौथे का जो हमारा सही होगा वह बी वाला होगा। खंड दूसरे में अब हम आ चुके हैं। खंड दूसरे के अब निर्देशों को पढ़ेंगे, फिर इसके प्रश्नों को हम सोल्व करेंगे। निर्देश प्रश्न 5 से 8 तक, प्रत्येक प्रश्न में रेखा के बाईं तरफ एक समस्या आकृति दी गई है। इस आकृति का एक भाग गायब है। दाईं दाईं तरफ दी गई ए, बी, सी तथा डी उत्तर आकृतियों को देखिए, उस आकृति को ढूंढिए जो बिना अपनी दिशा बदले समस्या आकृति के गायब भाग में इस तरह ठीक बैठती है कि समस्या आकृति का पैटर्न पूरी तरह बन जाता है। सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में प्रत्येक प्रश्न प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो ये आपकी समस्या आकृति हुई और ये आपकी उत्तर आकृतियां। तो इस खाली स्थान में वह कौन सी आकृति फिट होगी, इसको पूरा करेगी, ए, बी, सी या फिर डी, इन सभी में से आपको पहचानना है। तो देखिए प्रश्न नंबर पांचवें का जो आपका सही होगा वह आपका इधर से डी वाला होगा। और अगर हम प्रश्न नंबर छठवें की बात करें तो छठे का कौन सा सही होगा, तो इसका देखिए जो सही होगा वह बी वाला होगा। ठीक है, यह इसको पूर्ण कर देगा।
चलिए प्रश्न नंबर सात की तरफ चलते हैं। ये समस्या आकृति हो गई और ये आपकी उत्तर आकृतियाँ। अगर हम सातवें प्रश्न नंबर की बात करें तो इसका जो सही होगा वह सी वाला होगा, ठीक है। और चलते हैं प्रश्न नंबर आठवें में। तो अब ये हमारा प्रश्न नंबर आठवें का जो सही होगा वह सी होगा। I hope कि आपको ये दूसरा खंड भी क्लियर हो गया होगा। चलिए तीसरे खंड की तरफ चलते हैं। तो छात्रों अब हम खंड तीसरे में आ चुके हैं। इसके निर्देशों को पढ़ेंगे, फिर इसके प्रश्नों को भी हम सोल्व करेंगे। निर्देश प्रश्न नौ से बारह तक प्रत्येक प्रश्न में रेखा के बाईं तरफ तीन समस्या आकृतियां दी गई हैं तथा चौथे के लिए स्थान रिक्त रखा गया है। समस्या आकृतियां एक श्रृंखला में है। ढूंढिए कि रेखा के दाईं तरफ दी गई उत्तर आकृतियों ए, बी, सी तथा डी में कौन सी आकृति इस श्रृंखला को पूरा करती है। सही उत्तर चुनकर उत्तर पुस्तिका में प्रत्येक प्रश्न संख्या के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो यहाँ पर इसमें और इसमें परस्पर संबंध है, इसमें भी और इसमें भी होना चाहिए, तो आपको वही ढूंढ करके इसको पूरा करना है, ठीक है। तो प्रश्न नंबर नौवें का जो आपका सही होगा वह आपका बी वाला सही होगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर दसवें को देख लेते हैं। तो प्रश्न नंबर दसवें का जो सही होगा उधर से आपका ये बी वाला सही होगा। और अगर हम प्रश्न नंबर ग्यारह की बात करें तो ग्यारह का हमारा ए सही होगा। चलिए प्रश्न नंबर बारह में चलते हैं। तो अगर हम बारह की बात करें तो बारह का इधर से आपका बी वाला सही होगा। I hope कि आपको ये सारे खंड क्लियर हो गए होंगे। चलिए चौथे खंड की तरफ चलते हैं। तो इसका भी निर्देश पहले पढ़ लेते हैं। निर्देश प्रश्न तेरह से सोलह तक प्रत्येक प्रश्न में दो समस्या आकृतियों के दो सेट दिए गए हैं। दूसरे सेट में एक प्रश्न सूचक चिन्ह बना हुआ है। पहली दो समस्या आकृतियों में परस्पर एक संबंध है। इसी प्रकार तीसरी तथा चौथी समस्या आकृतियों के बीच भी एक संबंध होना चाहिए। उत्तर आकृतियों में से वह आकृति चुनिए जो प्रश्न सूचक चिन्ह वाले स्थान पर ठीक बैठ सके। सही उत्तर चुनकर उत्तर पुस्तिका में प्रत्येक प्रश्न संख्या के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। ये आपकी समस्या आकृति हो गई और इधर से आपका उत्तर आकृतियां हो गई। तो प्रश्न नंबर तेरह का जो आपका सही होगा वह इधर से आपका सी सही होगा। अगर हम चौदह की बात करें तो प्रश्न नंबर चौदह का हमारा जो सही होगा वह डी वाला होगा, ठीक है। अगर हम पंद्रह की बात करें तो पंद्रह का जो हमारा सही होगा वह हमारा इधर से सी वाला होगा। और अगर हम सोलह की बात करें तो प्रश्न नंबर सोलह का जो सही होगा वह आपका डी वाला सही होगा। I hope कि आपको ये भी खंड क्लियर हो गया होगा। चलिए खंड पांचवें में चलते हैं। तो अब यहाँ से शुरू हो जाता है आपका पांचवा खंड। तो इसके निर्देशों को पढ़ेंगे, फिर इसको हम सोल्व करेंगे। निर्देश प्रश्न सत्रह से बीस तक निम्नलिखित प्रश्नों में एक ज्यामिति आकृति त्रिभुज वर्ग वृत्त का एक भाग बाईं तरफ प्रत्येक प्रश्न में रेखा के बाईं तरफ प्रश्न आकृति के रूप में है और दाईं तरफ दी गई चार आकृतियों ए बी सी तथा डी में से कोई एक सम, उसका दूसरा भाग है।
दाईं तरफ दी गई आकृतियों में से वह आकृति ढूंढिए जो ज्यामितीय आकृति को पूर्ण बनाती है। सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। समस्या आकृति हो गई और ये आपके उत्तर आकृतियाँ। और ये प्रश्न नंबर सत्रह है, तो प्रश्न नंबर सत्रह में इसमें से आपकी कौन सी आकृति है जो इसको फिट करेगी, पूरा कर देगी, मतलब इसका एक भाग है, दूसरा भाग इन चारों में से कोई एक होगा, तो ये आपको बताना है। तो सत्रह का देखिए जो सही होगा वह आपका ये बी वाला होगा, इसको ये पूर्ण कर देगा। और अगर हम अट्ठारह की बात करें, प्रश्न नंबर अठारह, अट्ठारह का आपका बी सही होगा। और अगर हम उन्नीस की बात करें तो उन्नीस का आपका सी सही होगा। ठीक है, प्रश्न नंबर अगर हम बीस की बात करें तो ये आपका बीस का जो सही होगा वह सी वाला सही होगा। ठीक है, I hope कि आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। चलिए छठवें खंड में चलते हैं। तो छात्रों अब हम आ चुके हैं अपने छठवें खंड में। <clears throat> निर्देश प्रश्न इक्कीस से चौबीस तक प्रत्येक प्रश्न में बाईं तरफ एक समस्या आकृति तथा दाईं तरफ चार उत्तर आकृतियां ए बी सी तथा डी दी गई है। आकृति को चुनकर चुनिए, आकृति को चुनिए जो समस्या आकृति का ठीक दर्पण प्रतिबिंब हो। जब दर्पण को एक्स वाई पर रखा गया हो, सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। ये आपका दर्पण प्रतिबिंब है संबंधित प्रश्न है। ठीक है, तो इसका जो सही होगा प्रश्न नंबर इक्कीस, तो यहाँ पर इक्कीस का जो सही होगा वह आपका यहाँ पर ये बी वाला सही होगा। ठीक है, कैसे सही होगा चलिए वह भी हम आपको समझा देते हैं। तो ये देखिए दर्पण है हमारा, तो इस दर्पण में जैसी ये आकृति बनी है वैसे दर्पण के अंदर वही बना बनना होना चाहिए। तो देखिए दर्पण के अंदर देखिए कैसा बना है, प्रश्न नंबर बी को हम देखते हैं। तो देखिए जैसे ये बना है वैसे ही दर्पण के अंदर भी बना है। बाकी अगर सबको आप चेक करेंगे तो देखिए उल्टा पुल्टा बना है, यही आपका बी वाला सही होगा। ठीक है, ऐसे ही दर्पण से आप चेक कर लेंगे आपको मालूम हो जाएगा। और अगर हम बाईस की बात करें तो बाईस का आपका जो सही होगा वह डी सही होगा। अगर हम तेईस की बात करें तो तेईस तेईस का भी आपका डी सही होगा। प्रश्न नंबर अगर हम चौबीस की बात करें तो चौबीस का आपका ए वाला सही होगा। चलिए सातवें खंड की तरफ चलते हैं। तो ये आपका निर्देश प्रश्न 25 से 28 तक प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर समस्या आकृति में दर्शाए अनुसार कागज के टुकड़े को मोड़कर छिद्रित किया गया है और दाईं ओर चार उत्तर आकृतियां ए बी सी और डी दी गई है। उस उत्तर आकृति का चयन कीजिए जो यह दर्शाती हो कि कागज को खुलने पर वह किस प्रकार दिखेगा। सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। ये आपकी होगी समस्या आकृतियां और ये आपकी होगी उत्तर आकृतियां। तो ये आपका कागज है, तो कागज को मोड़ने पर और खुलने पर आपको कैसा दिखेगा वही आपको बताना है। तो प्रश्न नंबर 25 का जो आपका सही होगा वह आपका इधर से सी सही होगा। अगर हम 26 की बात करें तो इसका जो सही होगा वह सी सही होगा, ठीक है। और प्रश्न नंबर अगर हम सत्ताईस की बात करें तो सत्ताईस का इधर से आपका ए सही होगा, और अगर हम अट्ठाईस की बात करें तो अट्ठाईस का आपका डी वाला बिल्कुल सही होगा। I hope कि आपको ये भी खंड क्लियर हो गया होगा। चलिए खंड आगे की तरफ चलते हैं। तो छात्रों अब हम आ चुके हैं आगे के खंड की तरफ, यानी कि आठवें खंड की तरफ। तो इसके निर्देशों को पढ़ेंगे, फिर इसके प्रश्नों को हम सोल्व करेंगे। निर्देश प्रश्न उनतीस से बत्तीस तक प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर एक समस्या आकृति दी गई है और दाईं ओर चार उत्तर आकृतियां ए बी सी तथा डी दी गई है। उस उत्तर आकृति का को चुनिए जो समस जो कि समस्या आकृति में दिए गए टुकड़ों से बनाई जा सकती है और सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। ये आपकी समस्या आकृति हुई और ये आपकी उत्तर आकृतियाँ, इन सभी टुकड़ों से कौन सी आकृति बनाई जा सकती है वही आपको बताना है। तो प्रश्न नंबर उनतीस का जो आपका सही होगा वह आपका सी वाला होगा, ठीक है। इन सभी टुकड़ों से आपको आपकी ये आकृति बनेंगी। और अगर हम प्रश्न नंबर तीस की बात करें तो तीस का जो सही होगा वह डी सही होगा। और अगर हम इकतीस की बात करें तो इकतीस का जो आपका सही होगा वह आपका ए वाला सही होगा। और अगर हम बत्तीस की बात करें तो आपका बत्तीस का जो सही होगा वह सी सही होगा। और चलिए चलते हैं खंड नौवे की तरफ। तो इसके निर्देशों को पढ़ेंगे, फिर इसके प्रश्नों को हम सोल्व करेंगे। निर्देश प्रश्न तैंतीस से छत्तीस तक प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर एक समस्या आकृति तथा दाईं ओर चार उत्तर आकृतियां ए बी सी तथा डी दी गई है। उस उत्तर आकृति को चुनिए जो समस्या आकृति में छिपी हुई निहित है। सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। समस्या आकृति उत्तर आकृति, ये आकृति आपकी इसमें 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 या फिर इसमें किसमें छिपी हुई है वही आपको सही सही जवाब देना है। तो ये आपका जो प्रश्न नंबर तैंतीस है इसका आपका जो सही होगा वह बी सही होगा, क्योंकि ये आकृति देखिए यहाँ पर छिपा हुआ है, ठीक है। और प्रश्न नंबर अगर हम चौंतीस की बात करें तो चौंतीस का जो सही होगा वह आपका ए सही होगा, ठीक है। और अब अगर हम पैंतीस की बात करें तो प्रश्न नंबर आपका पैंतीस आ गया है, तो पैंतीस का जो सही होगा वह आपका बी वाला सही होगा। और अगर हम छत्तीस की बात करें तो छत्तीस का आपका ए सही होगा। I hope क्या कोई भी खंड क्लियर हो गया होगा। चलिए आठ दसवें खंड की तरफ चलते हैं, यानी लास्ट खंड। तो इसका निर्देश पढ़ लेते हैं। निर्देश प्रश्न सैंतीस से चालीस तक प्रत्येक प्रश्न में चार आकृतियां ए बी सी तथा डी दी गई है। इन चार आकृतियों में से तीन आकृतियां कुछ हद तक सदृश हैं तथा एक अलग है। अलग आकृति को चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो इसमें से आपकी सबसे अलग आकृति कौन सी है वही आपको सही सही जवाब देना है। तो इसमें से जो आपका सही होगा वह प्रश्न नंबर सैंतीस का सी सही होगा। और अगर हम अड़तीस की बात करें तो अड़तीस का जो आपका सही होगा वह आपका बी वाला सही होगा, ठीक है। और अगर हम उनतालीस की बात करें तो उनतालीस का आपका जो सही होगा वह ए सही होगा। और चालीस की अगर हम बात करें यानी लास्ट वाले की, तो इसका आपका डी वाला सही होगा। I hope कि आपको ये सारे खंड क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए छात्र, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.